क्या FLP में, क्या Forever Living में Adhar Card, Pan Card dena Safe hai? ये काफी सारे लोग पूछते हैं सवाल मुझसे कि क्या Forever Living में अगर हमें काम करना है तो क्या Adhar Card, Pan Card dena Safe hai, राइट? तो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि सेफ है या नहीं है। ओके, तो इस तरह की वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड ऑल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कर लेना, क्योंकि इस तरह की वीडियो आपको इन फ्यूचर डेफिनेटली आपको मिलेगी। तो देखो, सबसे पहली तो चीज तो आपको ये समझना होगा कि Forever Living कोई एक मतलब ऐसी वैसी कंपनी नहीं है। अगर आप चेक करोगे तो 45 इयर्स कंप्लीट कर चुकी है, 1978 में स्टार्ट हुई थी। तो एक कंपनी जो 45 साल अपने पूरे कर चुकी है, राइट, एंड वो आपसे मांगती है आपकी आइडेंटिफिकेशन के लिए, क्योंकि बहुत सारे स्कैम्स फ्रॉड चलते हैं, तो आपकी आइडेंटिफिकेशन के लिए कि क्या आप एक जेन्युइन पर्सन हो, तो Forever Living आपसे Adhar Card, Pan Card मांगती है, राइट। Adhar Card आपका आइडेंटिफिकेशन हो गया, और Pan Card इसलिए चाहिए होता है क्योंकि आपका जो, जो भी आपका, आपकी इनकम बनेगी, राइट, तो उसके लिए जो Forever Living आपके अकाउंट में जो पैसे ट्रांसफर करेगी तो उसके लिए Pan Card चाहिए होता है, राइट। तो जब आप Adhar Card, Pan Card दे देते हो तो आप एक मतलब Forever Living मान लेती है कि दिस इज जेन्युइन, ओके, ये पर्सन जेन्युइन है, इसका खुद का आइडेंटिटी है, Adhar Card है, Pan Card है, ये पर्सन एक जेन्युइन इंडियन पर्सन, राइट, तो इसीलिए आपसे मांगा जाता है, राइट। तो ये सिंपल सी बात है यार, मतलब कोई ऐसी वैसी कंपनी नहीं है जो कल, कल स्टार्ट हुई कंपनी और वो आपसे मांग रही है Adhar Card, Pan Card दो और वो कल को भाग जाएगी, राइट। अब ये कंपनी है Forever Living, अब ये भाग तो रही है, भागते भागते 170 देशों में पहुंच चुकी है, राइट। अब डिसाइड आपको करना है कि Forever Living के साथ आपको भागना है या नहीं, राइट। तो ये सब टेंशन छोड़ो, Adhar Card, Pan Card dena Safe hai, लाइफ में सीरियस हो तो Pan Card, Adhar Card दो, स्टार्ट करो एंड काम करना शुरू करो। एंड अगर आप मेरे साथ काम करना चाहते हो तो Whatsapp पे आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हो, स्क्रीन पे भी आ रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा मेरा Whatsapp। मैं कैसे काम करता हूँ आई एक्सप्लेन, ओके। तो इस तरह के वीडियो के लिए आप डेफिनेटली सब्सक्राइब कर देना एंड ऑल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कर देना ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। ओके, मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।